इंट्रेस्ट रेट आर्बिट्रेज क्वेश्चन पर वाँ देखें एवन स्पॉर्ड यूस्दी कैड इक्वल टू 1.1600 पाई क्वेश्चन लेखें पाँ बोड़ पे आप मुझे ज़रा गाइड करें क्वेश्चन पर वाँ स्पॉर्ड पोड़िश्चन बता है यूस्टी स्लैश्ट कैड कितना बाइव है 1.13 ये क्या स्पॉर्ड वन पोड़िश्ट वन फाइव और स्लैश्ट रिदी है कुछ नहीं क्वेश्ट है और उसके बाद क्या दिया है 6 मंथ का फाइवर डेट कितना 1.1410 और क्या दिया है USD इंटरस्ट रेट 2% USD का इंटरस्ट है 2% और क्या दिया है क्या दिया है 3% और आम दिया है क्या दिया है इंटरस्ट रेट 3% पर है और क्या पुछा रोने हम लोग यहां से स्टार्ट करते हैं दें देन नहीं की समस्क्राहँ वा समच मार जाएगा अभी मैने स्टार्ट करने के लिए आपको यहां पर मैने कुछ इंटर्पटेशन लिखे बताया है आपको बता करना है वो interpretation equal आ रहा है less than आ रहा है क्या greater than आ रहा है तो एक हम लोग परशन का equation का left hand side और इसको compare करेंगे with equation के right side left hand side का formula है f minus s upon s और right hand side का formula है r v minus r v into n upon 12 अभी e5 आपको मैंने ये दोनों भी AFM के formula है राइट पुरे टॉपिक हसम किया आपने AFM का formula आप ये भी AFM का formula है अब इसको हम लोग compare करते है forward rate minus quad rate forward rate बता है please 1.1410 minus quad rate बता है 1.1315 divided by वापस quad rate 1.1315 इसको compare दरना है r v याने क्या rate of interest of variable currency whenever यहां पर usd Canada दो दिया है तो usd मेरा base currency है और Canada मेरा variable currency है variable currency का interest rate मतलब cat cat का interest rate किदरा 3 3% minus usd का interest rate 2% 3% minus 2% into N N कितना है 6 6 upon 12 अभी आप इसको simplify करो 1.1410 minus करें प्लीज minus परोपेला 0.095 0.0095 0.0095 divided by 1.1315 यहां पर आजाएं यह 3-2% तो किता बन लिया 1% into 6 upon 12 वरवर अब यह जो 1% लिखा है क्या इसको मैं ऐसा लिखो दूँ तो चलेगा 1% यह लिए 1 divided by 100 करें लिखो कितना है 1 divided by 100 कभी-कभी 1.001 भी आजाता है 0.01 परवर है 1% multiply by 6 upon 12 अब इसको एक फॉट में असर लाएं 0.0084 0.0084 इसको एक फॉट में असर लाएं 0.005 0.005 0.005 क्या नहीं 0 हमने दो एक पॉटिशन को compare किया तो बरबर हमरे टर पॉटिशन था यह left hand side यह right hand side बरबर यह मेरा left hand side यह मेरा right hand side और हमेशा इसको फॉर्मला ऐसा रहेगा हमें यह पता करना था दोरूं में कि difference आता है या नहीं आता है अगर difference आता है तो interest rate, arbitrate, opportunity exist अगर difference नहीं आता है तो समय ही खतम हो जाएं difference आया ना? अभी आप अपने equation में देखें, interpretation वाले section में देखें बताओ यहां पर कौन greater हूँ और कौन less than होगे LHS is greater than RHS क्या हो गया? LHS is greater than मजलब यह sign आ गया? पका LHS is greater than RHS तो आप अपने equation में देखें आप कुछ आपर सिखाया गया equation में क्या करना है? LHS जब greater होगा तो क्या लिखना है? borrow in valuable currency invest in base currency लेखाए ना उदर? तो इसके नीचे यहाँ देखें conclusion यहाँ हमका standpoint होगा अगर यहाँ गड़बड़ की अलाग सक्व होगेगा क्या है? LHS is greater than RHS therefore interest rate arbitrage opportunity exist बरबाट दोनों में आतर है greater भी हो सकता है काम भी हो सकता है उसकी दिक्कत नहीं है second point किसमे बॉरो कर्में सिखाया? बॉरो इन वेरियेबल करन्सी वही दिखाये? बॉरो इन वेरियेबल करन्सी और हमारा वेरियेबल करन्सी है क्याट आया ना? यूस्य बेरियेबल करन्सी यूस्ट भी हो इन वेरियेबल करन्सी क्याट नम्मर वहीं बॉर्च इन वेरियेबल करन्सी val is base currency usd Mabar अब अपाला कि borrow करना है कहां से borrow करना है Canada से तैसा लो और एम्रिका में इंव्रिप्स्मेंट करो तो आपको interest, arbitrage मिलेगा इसके 6 step वाले answer है अब इसके वाल answer स्टार्ट हो रहे है और यह 6 step ते जाएगा Step number 1 दियान देना Borrow 1 million CAD Borrow 1 million CAD Variable currency में borrow करने बोला है न तो यहां पर जैसे हम arbitrage में भी करते थे मापकोर आप लोगों को investment का amount नहीं दिया होता तो basic amount क्या सिखाया 1 million के 1 million यां तो कभी-कभी सम्मे दे जाएगे 5 million borrow करो तो जितना बोले उतना करो अगर नहीं बोला है तो take it as 1 million तो 1 million borrow करना है and invest in USD market आप 1 million borrow करो कौँसा borrow करो? केनडा और कहा पर investment करो? USD में investment करते हैं बरबर यह हमारा पहला step हुआ अब केनडा से borrow करके अगर अमेरिका में investment करते हो तो उसको convert भी तो करना पड़ेगा we need to convert Canadian currency अगर अमेरिका में investment करते हैं तो American people क्या बोलेंगे? हमें तो American dollar तो अमेरिका आपने केनडा से नहीं से borrow किया मानदो आप केनडावाले मैंने आपसे borrow किया 1 million credit dollar और लेके चले गया अमेरिका में यह investment कर रहा हूँ तो will they accept credit dollar? no they will say आप हमें USD में लाके दो तो step number two यहां पर होगा convert 1 million CAD into USD वरवर convert 1 million CAD into USD at spot rate 1 million CAD यह रहाँ रहाँ उसको मैं convert करूँगा into American dollar आज convert करूँ के कब convert करूँ? अभी convert करूँ अभी convert करूँ आज मैंने आपसे 1 million dollar लिया और आज में चला गया American investment करने के लिए यह कह रहे हैं कि अगर investment करना है तो हमारे currency मिलाओ तो मुझे Canadian dollar को convert करना पड़ेगा American dollar में आज करना पड़ेगा आपको दी है क्या दी है बताए 1.1315 spot rate जो है 1 USD is equal to 1.1315 CAD यह equation जो ऐसा है इसको मैंने ऐसा लिखा को जिकत समझने में असामी होती यह usb slash CAD का मतलब ही होता है 1 usb equal to so just so CAD पका यह आज का exchange rate है spot dollar और American dollar और Canadian dollar के बीच में मेरे पास क्या है बताओ आज मेरे पास dollar है American dollar है Canadian dollar कितना है 1 million तो इसका मतलब यहां पर यह हुआ कि I need this and I have 1 million CAD 1 million CAD पका समझा 1 million का मतलब 10 लाग 10 लाग लिख दिया पर हमने अब cross multiply करें क्या क्या बनेगा 88370 8370 इडिवाइट हो गया ना 59 डिवाइट इडिवाइट पॉइंट 59 59 देखिया है 59 59 59 59 USD करती है पका समझा तो कि 1 dollar Canada में ज्यादा है जो Canada का कम हो गया ना तो मेरे पास यहाँ पर आभी Canada का 1 dollar 1 American dollar इतना Canada तो 10 लाग Canada कितना dollar इतना dollar अब यह dollar लेके में चला गया अमरिका में investment करने के लिए आप से 10 लाग करना लिया और investment करने चले गया अमरिका में तो यहने कहा कि इसको convert करके तो dollar में तो dollar में convert करने पर rate amount कम हो गया अब 3rd step होगा इंवेस्ट को आपने कर दिया अब यह इतना dollar investment किया अब यह investment करें के question में देखो कितने मेने का investment दिया आपने 6 मेरे बाद तो आपको ऐसा मिलेगा ना अब यहां पर हम 3rd step में लाएंगे calculate market value of investment after 6 months वरबर calculate the market value of investment after 6 months in USD आपने पैसा पर American dollar नहीं लगाये था कितना पैसा लगाये था आपने 8,83,072 आपके पास मैं इतना पैसा दे दिया तो यह पैसा आप 6 मेने से माल करोगे और 6 मेने बाद मुझे लटा होगे with interest तो अभी हमें market value को लाना है और market value का formula देखे principal amount bracket में 1 plus R upon 100 into 10 upon 12 यह time value का formula future value का formula यह आपको 3rd या 4th में सिखाए गया था है ना principal amount बरबर principal amount को plus करेंगे, multiply करेंगे क्या करना है 1 plus R upon 100 into 10 upon 12 आप question में देखें आपका principal amount यहां पर कितना माने जाएगा यह वाला 8,83,007,82.59 इसमें add करना है 1 plus interest rate आपने investment किदर किया? अमेरिका में अमेरिका का interest rate कितना चल रहा है? 2% अमेरिका का interest rate चल रहा है 2% तो 2 upon 100 कितने समय के लिए? 6,20 इसको आप एक short answer बताएं जीज listen to this या आपको ऐसा करो पहला एक short minute कर पहेंगे आपको 8,83,782.59 into 2 upon 100 0.015 0.015 2 upon 100 into 6 upon 12 2 upon 100 0.02 into 6 upon 12 into 6 divided by 12 plus 1 1.01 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 2 2 1.01 2 2 2 2 3 2 2 3 2 2 4 5 5 6 2 5 यहां मेरे इंवेस्मेंट को मैंने कनवर्ट किया कैनडर को पैसा कितना लिया था? 10 मिलियन वो लेके मैंने इंको दिया इन्होंने पिस इंट्रस मुझे इतना रगम दिया है, वह इनकी बता, आपसे दस लाक लिया है, अब आपको मुझे दस लाक लोटा ना है, तो दस लाक लोटा होगा, इंट्रस के साथ, बरवर इंट्रस के साथ, तो step नमर चाह यहाँ पर देखें, जैसे आपने यहाँ पर calculate the market value of investment किया, वैसे ही यहाँ पर आपको अभी, step नमर फोर में, calculate the market value of borrowings, जितना हमने उधार लिया, calculate the market value of borrowings, after 6 months, बरवर, in Canada, बरवर, क्योंकि आपने borrow तो Canada dollar में किया था, अब repay भी आपको Canada बेही करना है, तो यहाँ पर भी वही formula, market value का formula, principal amount, multiply by 1 plus R upon 100 into N upon 12, कितना borrow किया था हमने, 10 लग, 1 plus R, के नदा का interest rate इतना चल रहा, 3% 3 upon 100 into 6 upon 12, यह वना 10 लग, आप इसको simplify करो, पैदा 3 upon 100, multiply by 6 upon 12, 1.015, प्लस 1, हाँ, 1.015, 015, बताओ कितना रहा है, 10,15,000, 10,15,000, 10,15,000 यह क्या बन गया, Canada, बरवर, 10,15,000 यह क्या बन गया, Canada, यहने, इतना आपसे 10,00,000 लिया था, अब देना आपको कितना है, 10,15,000, मेरे पास आया कितना, 8,00, 8,00, अब यह स्टेप को, अगर, अभी हम लोग स्टेप नमपर 5 दालते हैं, convert market value of investment from USD to CAD, यह जो मुझे American dollar में मिला, इसको आपको लोटाना है, यहां से dollar मिला हुझे, इसको Canada में लोटाना है, तो इसको भी convert करना पड़ेगा into credit dollar, वपस, तुवे लिखा, convert market value of investment, यह बाद न, convert market value of investment from USD to CAD, बरबर, यहां पर लगेगा, forward rate लगेगा, conversion का जो rate है न, अब वो कुण सा rate लगेगा, forward rate, क्यूंकि यह आज convert नहीं करना, 6 मेरे बाद convert करना, 6 मेरे पैसें के बाद था, 6 मेरे बाद इनों ने मुझे American dollar किया, वो American dollar को मैं convert करूँगा into Canada, after 6 months, तो forward rate क्या चलता है, हमारे पास, question में देख के आप मुझे बताए, forward rate क्या चल रहा है, 1 USD is equal to, यह बाला है न, power rate, USD कैड़ का power rate, 1.1410, 1.1410 Canada, बरबर, बताओ मेरे पास आप Canada है के USD है, मेरे पास USD, इतना है USD है, USD को को करना रे convert करना है, तो USD के निचे लिखना, USD के निचे लिखना, समझे आप लोगोंने, इतना American dollar है मेरे पास, 8,92,620, तो यहां लिखना, 8,92,620, 0.42 USD is equal to how much Canada, profit decline हरे आप, तो Canada dollar is equal to 8, लाइक पास, 10,008,479.90, 8,92,620, 0.42, multiply by 1.1410, divided by 1, 10,008,479, 10,008,479.90, 9,0, के आप, पका, समझा, बतो मेरे गें कितना हो रहा है तो, 18,439.90, देना इतना है आप नमार, और आया इतना है, तो स्टेप नूमबर 6, लास्टेप, अर्बिट्रेज गें, अर्बिट्रेज गें इस इक्वाल टू, स्टेप 5, माइनस, स्टेप 4, स्टेप 5 का अंसर ये वाला, इतना आया, तो स्टेप 5 का अंसर है, 10,18,479.80, माइनस, स्टेप 4 का अंसर है, 10,15, ये वाला, इतना इतना है, पाँ, मताँ, 3,000, 479.9, 0.90, what? cat, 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 बरबर, लास्ट में ये भी लिखते हैं ना हम लोग, पर 1,000,000, एक मिलियन बॉरो की है ना आपने, एक मिलियन बॉरो कर रहे हैं पर इतना आपके कमारी होगे, 3,479.90, पर 2,000,000 बॉरों पर तो इतना नवरों जाता, समझा, 6-step cancer, पर 1,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, झाल झाल